प्यारे दोस्तों, प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Sunil, star IQ YouTube channel में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत करता हूं। मैं लेके हाजिर हूं आप लोगों के लिए आपकी फेवरेट क्लास यानी कि delhi police और HSSC स्पेशल computer सीरीज मैंने आप लोगों के लिए शुरू कर रखी है। ऑलरेडी मैं तीन वीडियो इसकी पढ़ा चुका हूं और आज चौथी वीडियो है ये। हर रोज शाम को पाँच बजे हम लोग पढ़ा करते हैं ये। अच्छा, तब तक आप ये एमसीक्यू पढ़िएगा। सात अगस्त से जो है मैं थ्योरी बैच भी आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं होगा। शाम को पाँच बजे ही हम लोग इसी टाइम पे थ्योरी भी पढ़ा करेंगे computer की। तो सर फिर क्या एमसीक्यू बंद कर देंगे आप? बिल्कुल नहीं करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, पहले कोई टॉपिक पढ़ेंगे, उस टॉपिक के ही एमसीक्यू करेंगे। तो सर जी जनरली तो यही तरीका होता है, फिर आपने उल्टा सिस्टम क्यों शुरू कर दिया ये? भी पहले एमसीक्यू करवाने लग गए, फिर थोड़े दिनों दस पंद्रह दिन बाद में आप थ्योरी स्टार्ट कर रहे हो। तो देखिएगा ये सिस्टम उल्टा है भले ही, लेकिन मेरे हिसाब से एक तरीका है जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करना, मैं उस हिसाब से आपको प्रिपरेशन करवा रहा हूँ ये। क्योंकि देखो डायरेक्ट अगर थ्योरी करने लग जाते हैं ना तो वही चीज़ बोरिंग वाला फील आता है और समझ नहीं पाते कि यार क्या एमसीक्यू बनाएं, कैसे बनाएं। तो मैं आपको एक बार ओवरऑल जो है कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें या जो पेपरों के आए हुए क्वेश्चन है उनको एक बार दिखा देता हूं, करना सिखा देता हूं कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन देखो आ रहे हैं, इनको ऐसे ऐसे पढ़ना चाहिए। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं बिल्कुल आपको भी उसी अप्रोच के साथ पढ़ना चाहिए। भले ही ऐसा नहीं है कि आप मतलब किसी ने आपके पीछे कोई कुत्ते नहीं पड़ेंगे, आपको हर रोज़ सौ क्वेश्चन करने हैं, पाँच हज़ार करने हैं। भले ही आप हर रोज़ के पचास कर लीजिएगा, पर पचास ऐसे करो कि उनमें जी जान लगा दो, उनकी बाल की खाल उखाड़ लो, जितना पढ़ सकते हो उतना डिटेल से पढ़िएगा आप लोग। वही होती है पढ़ाई और वही तरीका है कॉम्पिटेटिव एग्जाम को क्लियर करने का। क्योंकि ऐसा थोड़ी ना कि वो सेम क्वेश्चन एग्जाम में कॉपी पेस्ट हो जाएगा, हो सकता है पता नहीं कोई और कंसेप्ट उससे पूछ ले, बल्कि ये होता ही है एग्जाम में जनरली। तो आप लोगों को पहले तो मैं ये क्वेश्चनों की आदत लगवा रहा हूं कि कैसे पढ़ा करते हैं, या यूं कहिएगा computer के एमसीक्यू से मोहब्बत करवाने का प्रयास है मेरा। जब तक आप बिल्कुल ओके हो जाएंगे इसको पढ़ने लायक, तब सात अगस्त से हम लोग क्या करेंगे, पहले थ्योरी पढ़ेंगे और उसके ही टॉपिक के एमसीक्यू करेंगे। फिर हमारा जब सिलेबस पूरा हो जाएगा तो हम लोग ओवरऑल जैसे ये मिसलेनियस क्वेश्चन चलते रहेंगे, तब तक तो ये तो करते ही रहेंगे हम लोग, ठीक है। अच्छा, जब तक ये चीज़ें पूरी होती है सात अगस्त से ही क्यों सर, पहले क्यों नहीं? क्योंकि एक अगस्त को शाम को जो है हम लोग करंट अफेयर पढ़ने वाले हैं, नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर। शाम को चार बजे से छः बजे तक वीडियो लाइव रहेगी। एक घंटे के गैप के बाद में हरियाणा करंट अफेयर भी लाइव रहेंगे शाम को सात बजे से नौ बजे तक। ये पूरे जुलाई महीने के करंट अफेयर होंगे। तो जिस बच्चे ने जो है पर डे करंट अफेयर की वीडियो देखी है तो उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मदद करेगी ये वाली वीडियो, क्योंकि एक टाइप से रिविजन टाइप होगा और बहुत मज़ा भी आएगा, कुछ नए कंसेप्ट भी सीखने की कोशिश करेंगे हम लोग। और पाँच अगस्त को दीदारे ज्योग्राफी है, यानी कि एनसीईआरटी की क्लास हम लोग पढ़ने वाले हैं। छठवीं क्लास की एनसीईआरटी की ज्योग्राफी मैंने ही करवाई थी आपको, और उम्मीद है कि आपको वो समझ में भी आई होगी।
सातवीं क्लास की ज्योग्राफी जो है एनसीईआरटी की, वो भी मैं आपको पूरी करवाऊंगा, लेकिन इसके दस चैप्टर है तो मैं हर रोज़ ना करवा के इसे मैं एक ही दिन में करवाऊंगा। सातवीं की ज्योग्राफी पूरे सात घंटे में जो है मैं इसे करवाऊंगा, सात घंटे तक मैं रेगुलर लाइव रहूँगा। अब कुछ बच्चे यहाँ पे देख के डर गए होंगे या सुन के डर गए होंगे कि गुरुजी ये क्या करोगे आप लोग, इतना इंटरनेट नहीं है जी, फलाना नहीं है जी, धमकाना नहीं है। एक्सक्यूज़ आप दे सकते हो, लेकिन मैं आपकी एक नहीं सुनूंगा ऐसे वाले एक्सक्यूज़ की जिसके पास में जियो का सिम है वो अलग से वाउचर खरीद ले दस बीस तीस रुपये के अलग से। सात घंटे की क्लास रहेगी, कोई ब्रेक नहीं रहेगा, ठीक है। आ, मतलब ब्रेक इन द सेंस कि बीच में पानी पुनी पीने का तो खा रहा है, आप मर्जी से ले सकते हैं, कौन सा आपके कनपट्टी पे बंदूक रखे मैं पढ़ाने वाला हूँ। सर रेगुलर क्यों पढ़ा रहे हैं? तो जो बच्चे सिविल सर्विस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों को ये बहुत अच्छी लगती है क्लास, और मेरे हिसाब से पंद्रह सोलह घंटे बच्चा बैठ के पढ़ता है जो सिविल सर्विस के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है, उन लोगों के लिए स्पेशली है, उन लोगों की ही डिमांड पे ये क्लास है। जो बच्चा बहती गंगा में हाथ धोना चाहता है उसे तो अच्छा हो ही क्या सकता है। तो हिम्मत रखिएगा, जब सर पढ़ा सकते हैं सात घंटे तो आप आपको तो पढ़ना ही है ना, मेरे को तो रेगुलर सात घंटे बोलना है, तो आपको तो केवल पढ़ना पढ़ना है बैठ के, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा, मेरा साथ दीजिएगा, मुझे भी अच्छा लगेगा, मेरा हौसला बढ़ाइएगा, लाइव रहिएगा तो मुझे भी अच्छा लगेगा, ठीक है। अदरवाइज अकेला बैठ के बोलता रहा बकता रहा तो फिर आपको ही पता है क्या मज़ा रहेगा उस चीज़ में। तो चलिए computer की आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। इन सभी लेक्चर की पीडीएफ फाइल आपको कहाँ मिलती रहेगी? Star I Q PDF Telegram channel है, इसको ज्वाइन जरूर कीजिएगा। स्टार आई क्यू क्विज के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, आप अपने फ्रेंड्स को उसमें ऐड जरूर करिएगा। चलिएगा, पहला हमारा क्वेश्चन है कि वन किलोबाइट हैज, एक किलोबाइट जो होता है उसमें क्या होता है? तो एक किलोबाइट के अंदर क्या होता है बेसिकली आपका, ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। ये एक हज़ार चौबीस बाइट होते हैं एक किलोबाइट के अंदर। अगर मैं मेमोरी के यूनिट की बात करूं ना, तो सबसे छोटी चीज जो होती है मेमोरी के टर्म में उसको हम लोग बिट कहते हैं। बिट से छोटा computer की जिंदगी में स्टोरेज के मामले में कुछ भी नहीं होता है। एक बिट को स्टोर करने वाले डिवाइस को हम लोग फ्लिप फ्लॉप या लैचिस के नाम से जानते हैं। लैचिस खैर बहुत पुराने आउटडेटेड हो गए थे, उसके बाद में फ्लिप फ्लॉप काफ़ी पॉपुलर रहे हैं। फ्लिप फ्लॉप भी यहाँ पे पांच टाइप के होते हैं, एक डी होता है, एक टी होता है, एक एस आर होता है, एक जेके होता है। और जेके एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका है कि जेके क्या है, जेके एक फ्लिप फ्लॉप है। बेसिकली आपसे यही पूछा जाए कि एक यूनिट को स्टोर कौन करता है, तो एक यूनिट को फ्लिप फ्लॉप स्टोर करता है। डी का मतलब डिले फ्लिप फ्लॉप है, टी मतलब टॉगल फ्लिप फ्लॉप है, एस आर मतलब सेट रीसेट फ्लिप फ्लॉप है, जेके का मतलब जैक किल्विन एक साइंटिस्ट के नाम पे पड़ा हुआ फ्लिप फ्लॉप है। सबसे फास्ट फ्लिप फ्लॉप वही है जिसके अंदर मेमोरी के अंदर डेटा स्टोर जो है वो जल्दी जल्दी होता है काफ़ी हद तक है। अब एक बिट सबसे छोटा होता है, पर इतना छोटा होता है कि इसके अंदर हमारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है या यूजेबल इंफॉर्मेशन होती है, उनको हम लोग स्टोर तो नहीं करवा सकते, तो हमें चाहिए थोड़ा सा साइज बड़ा चाहिए। तो दैट्स वाई हम लोगों ने एक बिट के बाद में अगला जो टाइप रखा है वो ग्रुप ऑफ फोर बिट कर लिया एक ही साथ में, मतलब एक एक बिट ऐसी है उनको इकट्ठा कर लिया, चार बिट बना ली, और इसका एक पर्टिकुलर नाम दे दिया हम लोगों ने निब्बल। क्या नाम दिया? Nibble, N I double B L E, nibble नाम रख दिया अलग से।
अब group of four bit is equal to nibble होता है, वन निबल होता है, बट ये भी बहुत छोटा था, तो दैट्स वाई हम लोगों ने क्या किया और आगे गए हम लोग, तो क्या किया कि दो निबल को इकट्ठा कर लिया, यानी कि फोर प्लस में फोर इज इक्वल टू कितना हो गया आपका एट हो गया। तो is equal to eight bit कह दो आप लोग या दो निबल कह दो, ये बन गया आपका वन बाइट। एक बाइट के अंदर एट बिट होते हैं, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए मेमोरी की यूनिट क्या होती है तो वन बाइट ही होती है। अब सर यूनिट तो सबसे छोटी चीज़ होती है तो बिट कहना चाहिए। हाँ बिल्कुल, वास्तव में यूनिट बिट ही होती है, लेकिन ऑप्शन में आपको बिट नहीं मिलता है तो बाइट मिलता है। अब गुरुजी बिट क्यों नहीं कह रहे? अब बिट इतना छोटा इतना छोटा कि इसके अंदर आपकी कोई यूजेबल इंफॉर्मेशन आई ही तो नहीं है ना। जहां से आपकी शुरुआत होती है वो तो वन बाइट ही है। तो one byte is equal to eight bit होता है, या one byte is equal to two nibble भी कह सकते हो आप लोग। अब सर ये 1024 ही क्यों रखा, इसके जगह कुछ और क्यों नहीं रखा, मतलब 1020 क्यों नहीं हुआ या ये कुछ और क्यों नहीं हुआ, इसके नाम मतलब अलग भी हो सकता था, 1021 भी हो सकता था, 900 भी हो सकता था। तो इसका रीज़न क्या है, आप दो को डबल करने को जो है वो स्टार्ट कीजिएगा। जैसे पहले दो, दो का डबल चार, फिर आठ, फिर सोलह, फिर बत्तीस, फिर चौंसठ, फिर एक सौ अट्ठाईस, फिर दो सौ छप्पन और फिर पाँच सौ बारह और फिर एक हज़ार चौबीस। मतलब क्या दो के सेगमेंट में आ रहा है ये दो हज़ार, एक हज़ार चौबीस आ रहा है। तो ऐसे जो है मेमोरी के स्लॉट बनते हैं, सेगमेंट होता है। ऐसा नहीं होता कि आप मर्जी से कर दीजिएगा, खाली स्लॉट नहीं रख सकते। जैसे हमारे कीबोर्ड है, अब कीबोर्ड के अंदर कुछ एक बटन डबल्स भी होते हैं, उनका डबल रखने का एक रीजन भी, एक तो टाइपिंग ईजी हो और एक पूरा कीबोर्ड अच्छे तरीके से प्रिपेयर पूरा पैक हो जाए। अब एक बटन होता है उसके अंदर राइट क्लिक का बटन होता है आपका, वो बटन जनरली कोई यूज करता ही नहीं है, लेकिन वो क्यों लगा है, क्योंकि कीबोर्ड का वो की खाली रह रहा था। तो यूं कहिएगा पूरी मेमोरी के स्लॉट बनाने के लिए स्लॉट इसी टाइप का बन रहा था, ये दो ही करके हम लोगों ने 1024 रखा है, ठीक है, ये स्टैंडर्ड मान लिया गया फिर हमारा। तो आप ये देखिएगा मेमोरी हायरार्की वाइज अगर 10 का पावर 3 आपसे पूछा जाए तो क्या होता है, किलोबाइट, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 10 का पावर 6 क्या होता है आपका, मेगाबाइट, किलो के बाद में मेगा होता है, फिर गीगा होता है, फिर टेरा होता है आपका, फिर पेटा होता है, फिर एक्सा होता है, फिर जीटा होता है, फिर योटा होता है, उसके बाद में ब्रोंटो होता है, उसके बाद में ग्यॉप होता है, तो लास्ट में ग्यॉप बाइट होता है आपका, ठीक है। तो आप इन फैक्टर्स को, पावर्स को और ये इनके नंबर ऑफ बाइट्स भी पूछ लेते हैं आपसे कि भाई एक मेगाबाइट के अंदर कितने बाइट होंगे आपके, तो इस टाइप की चीजें भी आपको याद रखना है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपको जरूर काम आएगा ये, ठीक है। ये हायरार्की तो आप लोग अच्छे से समझ ही गए होंगे, ठीक है जी। आप अगला क्वेश्चन है आपका कि internet escrow is a term most commonly related to which of the following. Internet escrow शब्द है जो आमतौर पे किससे संबंधित है, किससे रिलेटेड है? तो इंटरनेट एस्क्रो का सीधा सा मतलब है ये रिलेटेड होता है ये ई कॉमर्स से। जैसे अमेजोन हमारी है वो एक ई कॉमर्स साइट है, फ्लिपकार्ट है, फ्लिपकार्ट जो है वो भी एक ई कॉमर्स है। ई कॉमर्स का सीधा सा मतलब क्या होता है, देखो ये ई कॉमर्स या इंटरनेट एस्क्रो का मतलब ये है कि जैसे मान लेते हैं फ्लिपकार्ट कोई मोबाइल फ़ोन बेच रही है, वन प्लस बेच रही है, पर फ्लिपकार्ट खुद तो फ़ोन नहीं बनाती ना, तो वन वन प्लस कंपनी से लेके आएगी वो फ़ोन। अच्छा, उनसे लेके आएगी, मतलब मान लेते हैं वो फ़ोन है चालीस हज़ार का, तो ऐसा तो है नहीं कि एग्जैक्ट रुपये के लेके आके ही हमें डायरेक्ट बेच दे, तो उनका बेनिफिट ही क्या हुआ। कुछ ना कुछ मार्जिन वो रखेगी, कुछ मार्जिन वो सेलर्स को प्रोवाइड करवाएगी जो फ्लिपकार्ट के अंदर एजेंट लगे हुए हैं। तो ये जो अलग अलग छोटे छोटे मार्जिन रहता है, इसी टर्म्स को है इंटरनेट एस्क्रो का प्रोसेस बोला करते हैं हम लोग, जो कि ई कॉमर्स जनरली यूज किया करती है। Which among the following is not a web browser, इनके अंदर कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है। पहले तो आपको ये समझना कि वेब ब्राउजर होता ही क्या है। तो वेब ब्राउजर वो होता है जहाँ पे हम लोग इंटरनेट चलाया करते हैं। जैसे मतलब आपने कुछ भी सर्च किया है, आप जैसे कहते हैं ना मैं गूगल पे कोई चीज़ सर्च कर रहा हूँ, तो गूगल क्रोम जैसे एक ब्राउज़र है, मोजिला फायरफॉक्स एक ब्राउज़र है, जिस पे भी आप लोग कुछ भी सर्च करते हैं वही आपका वेब ब्राउज़र होता है, ठीक है। नेटस्केप करके एक पहला वेब ब्राउज़र आया था स्टार्टिंग में, उससे भी पहले क्या डब्ल्यू डब्ल्यू के नाम से आया था, लेकिन नेटस्केप काफ़ी पॉपुलर रहा था। उसके बाद में इंटरनेट एक्सप्लोरर जो है वो ज़्यादा पॉपुलर रहा है, लेकिन आज के टाइम में जो है गूगल क्रोम ज़्यादा पॉपुलर है। पर इस ऑप्शंस में आपसे पूछा है कि इनमें से वेब ब्राउज़र कौन सा नहीं है, और हरामखोरों ने ऑप्शन भी ऐसे दिए हैं जो हम लोगों ने कभी सुने ही ना होंगे। तो मैं आपको वैसे बता देता हूं, या यूं कह दीजिएगा आप लोग, ये क्रैमिंग टाइप सी चीज़ें हैं जो आपको याद करनी पड़ेगी। स्पेस टाइम एक वेब ब्राउज़र होता है, नियो प्लैनेट एक वेब ब्राउज़र है, स्पुतनिक एक वेब ब्राउज़र है, मीगो एक वेब ब्राउज़र नहीं होता है आपका। तो ये क्या होता है, ये एक operating system होता है जो जनरली नोकिया, इंटेल या लिनक्स, यूनिक्स पे बनाया जाता है। ये मोबाइल के लिए एक operating system बनाने के लिए जो है एक सोर्स कोड टाइप से इसका यूज़ किया जाता है मीगो का, ठीक है। मीगो पहली बार मई 2010 के अंदर लॉन्च हुआ था और इसका लेटेस्ट वर्जन दो हज़ार बारह के अंदर आया था, ठीक है। और ये मोबाइल मार्केटिंग से रिलेटेड ही है आपका। और ये बहुत सारे ब्राउज़र हैं ऐसे जिनमें से सबसे पॉपुलर ये गूगल क्रोम है। आपने शायद मोजिला फायरफॉक्स को चलाया होगा, यूसी ब्राउज़र आप थोड़े टाइम पहले चलाते थे, लेकिन अब तो चाइना का था, इस वजह से बैन हो गया है। तो ये बहुत सारे ब्राउज़र हैं, ठीक है। और the first web browser called world wide web, starting में तो इसे डब्ल्यू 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 का ही था, जिसको 1990 में टिम बर्नर्स ली ने ही क्रिएट किया था। मैं आपको टिम बर्नर्स ली के दो तीन क्वेश्चन ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ एच टी एम एल वगैरह के, ठीक है। अब सबसे पॉपुलर अगर मार्च 2020 तक की बात की जाए तो कौन से रहे हैं? सबसे पॉपुलर रहा है गूगल क्रोम। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन बन सकता है आपका, एक अड़सठ पॉइंट वन वन परसेंटेज है, sixty eight point one one percentage. दूसरा है मोजिला फायरफॉक्स जो कि तकरीबन nine point two five percentage है। तीसरा है सफारी, ये आपका एप्पल वगैरह के जिनके लैपटॉप होते हैं उनके अंदर जनरली पाया जाता है और eight point nine three percentage है। फिर है माइक्रोसॉफ्ट एज, फिर है इंटरनेट एक्सप्लोरर आई ई जो कि हमारे जनरली विंडोज़ के अंदर आता है, फिर है ओपेरा। तो जनरली आपको ये याद रखने हैं, ऊपर वाले टॉप थ्री जरूर याद कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है जी। और ये आपका स्पेस टाइम का इस टाइप का इंटरफेस है, नियो प्लेनेट का इस टाइप से है, स्पुतनिक का इस टाइप से इंटरफेस है, लेकिन सबसे बेस्ट तो गूगल क्रोम है ही।
What is the job of the motherboard? Motherboard का क्या काम होता है? मैंने एक दिन पहले भी पढ़ाया था, मदरबोर्ड का सीधा सा काम होता है कि एक ऐसा बोर्ड है जहां पे सारे के सारे कंपोनेंट computer के इकट्ठे रहते हैं। Sends power to the all component, power थोड़ा ना देता है, सभी घटकों को शक्ति पावर थोड़ा ना भेजता है, तो गलत हो गया। Hold all the circuit and components together, हाँ ये ठीक है, जितने के जितने सर्किट होते हैं, कंपोनेंट होते हैं, उन सभी को एक साथ ही रखता है, जानकारी इंफॉर्मेशन नहीं देता है। Tells the computer what to do, computer क्या कर रहा है ये भी हमें नहीं बताता है, केवल बी ऑप्शन सही है। आप फोटो में देख पा रहे होंगे ये है मदरबोर्ड, और मदरबोर्ड के अंदर ये रैम स्लॉट है, ये वो बैटरी होती है जो हमारे टाइम वगैरह को मैनेजमेंट रखती है, ये हमारा प्रोसेसर होता है, ये बहुत सारे चिपसेट लगे हैं, ये पीसीआई स्लॉट्स है, लैन कार्ड वगैरह के यूज़ करते हैं, कई सारे कार्ड हैं यहाँ पे, साउंड चिप है, रोम लगा हुआ है, सारा का सारा सिस्टम जो computer काम करता है वो सारी की सारी आईसीज, मेमोरी वगैरह के लिए सब कुछ यहीं पे ही है, आपके इसी के अंदर सेट है। तो यही मदरबोर्ड का काम होता है जो मल्टीपल चीज़ों को स्टोर रखता है। ये एक एक्चुअल व्यू है मदरबोर्ड का, इसके प्रोसेसर के ऊपर फैन वगैरह लगा होता है, ये कनेक्टर्स होते हैं जहाँ पे हम लोग यूएसबी वगैरह लगाया करते हैं, ये साउंड कार्ड वगैरह यहाँ पे साउंड के लिए हम लोग म्यूजिक सिस्टम लगाते हैं, यहाँ पे मॉनिटर वगैरह अटैच करते हैं हम लोग। और बाकी जगह है ये वाली आपकी रैम लगी हुई है, ये प्रोसेसर है, ये यहाँ पे एक आईसी वगैरह लगी होती है जो हीट सिंक के लिए, ये ऊपर जो आपको सिल्वर के दिख रहे हैं इनको हीट सिंक बोलते हैं हम लोग, ताकि गर्मी ना उठाए। ये पावर कनेक्टर है, यहाँ पे पावर वगैरह जो है एसएमपीएस से डायरेक्ट दी जाती है मदरबोर्ड को। अगला हमारा क्वेश्चन है कि which of the following phenomena is used by the blue rays to store data. इनमें से कौन सी ऐसी घटना जो ब्लू रे द्वारा डेटा को स्टोर करवाने के लिए उपयोग की जाती है, इसको हम लोग लेजर बोलते हैं। ब्लू रे हम लोग जनरली डीवीडी के अंदर यूज करते हैं, जिनको हम लोग बीआरडी के नाम से पुकारते हैं। और blue laser is a laser that emit electromagnetic radiation with the wavelength between 360 and 480 nanometers. Blue ray जो है वो एक लेजर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, जहाँ पे 360 से 480 नैनोमीटर की वेवलेंथ रेडियो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेवलेंथ से जो है वो काम करती है। अब ये जो ब्लू रे है, what is, why is it called blue ray, इसे हम लोग ब्लू रे क्यों कहते हैं? क्योंकि एक्चुअल में जो है ब्लू रे ही होती है, इस पर ब्लू कलर की लेजर सी होती है जो जनरली हमें नंगी आंखों से वॉलेट सी कलर की दिखती है, जिसको हम लोग यूज करते हैं डिस्क को रीड राइट करने के लिए। अब which allow information to be stored at a greater density that then is possible with the longer wavelength red laser used for DVD. मतलब डीवीडी के मुकाबले काफ़ी हद तक डेटा इसके अंदर स्टोर हो सकता है और काफ़ी हद तक ये जो है अच्छी है। अगर आपसे पूछे जाए कि ये इसका काम क्या होता है, तो ब्लू रे डीवीडी के अंदर जनरली एचडी वीडियो स्टोर करवाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। होती तो दिखने में नॉर्मली डीवीडी जैसी है, लेकिन थोड़ा सा इनका कलर जो होता है ज़्यादा डार्क या वॉलेट सा होता है। ये पहली बार जून 2006 के अंदर आई थी, 20 जून 2006 को आई थी, ठीक है। और सोनी कॉर्पोरेशन द्वारा इसे जो है बनाया गया था शुरुआत के अंदर।
क्या ये डीवीडी से ज़्यादा अच्छी है क्या? हाँ बिल्कुल ज़्यादा अच्छी होगी, क्योंकि ब्लू रे जो है वो सिंगल डिस्क का तकरीबन तकरीबन 25 जीबी तक डेटा स्टोर कर सकती है और ड्यूल लेयर ब्लू रे डिस्क जो होती है तकरीबन 50 जीबी तक डेटा। डीवीडी कितना करेगी? डीवीडी तकरीबन 4.7 जीबी ही कर पाएगी। डिजिटल वर्सटाइल डिस्क इसका फुल फॉर्म है या डिजिटल वीडियो डिस्क इसका फुल फॉर्म है, तो डीवीडी के मुकाबले तो काफ़ी हद तक अच्छी है ये। A floppy disk is a magnetic storage, uh, medium for computer system. What is the size limit of data to be stored on a, uh, floppy disk? तो फ्लॉपी डिस्क आप सभी को जानते हो कि computer के अंदर एक चुंबकीय भंडारण माध्यम है और फ्लॉपी डिस्क के अंदर डेटा स्टोर किया जाता है ना, तो वो कितना सीमा का होता है, लिमिट क्या होती है? देखो आज के टाइम में अगर इसे सुना जाए तो बहुत मजाक सा लगेगा, लेकिन उस ज़माने में ये भी एक स्टोरेज का डिवाइस हुआ करता था। 360 केबी से लेके 2.88 एमबी तक इसकी कैपेसिटी हुआ करती थी। अब आप कहेंगे सर जी 2 एमबी मतलब ये ऑलमोस्ट 3 एमबी इतना ही डेटा, आज के टाइम में तो एक ऑडियो गाना भी ना आए इतने का, ठीक है। लेकिन उस टाइम के लिए ये गानों के लिए आ, कम थी, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन वगैरह के लिए, जैसे नोटपैड वगैरह की फाइल के लिए जनरली इसका यूज़ किया जाता था। कई सारे साइज़ में आती थी ये, ठीक है, साढ़े तीन इंच है, सवा पाँच इंच है, आठ इंच है, ऐसे करके कई सारे साइज़ फ्लेक्सिबल साइज़ के अंदर आती थी। दिखने में कुछ इस टाइप की होती थी ये फ्लॉपी। और पहली कमर्शियल फ्लॉपी डिस्क जो है वो नाइनटीन सिक्सटीज़ एरा के अंदर आई थी और कमर्शियली अवेलेबल हो पाई थी ये 1971 के अंदर आईबीएम कंपनी द्वारा इसे अवेलेबल करवाया गया था। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिसेंटली HSSC क्लर्क एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था कि फ्लॉपी डिस्क के अंदर रिबन वायर कितने पिन की होती है। रिबन वायर मैं बताता हूँ क्या होती है। ये फ्लॉपी डिस्क, ये ड्राइवर है, फ्लॉपी डिस्क ड्राइव है, जिसके अंदर फ्लॉपी जो आपको मैंने दिखाई है ये वाली फ्लॉपी कैसेट सी है, जिसके अंदर आपकी रील होती है कैसेट वाली की तरह मैग्नेट सी, उस वो एक ये कैसेट डलती है, किसके अंदर डलती है, इसके अंदर डलती है। जैसे हम लोग सीडी के अंदर सीडी ड्राइव जो होता है, सीडी प्लेयर होता है, उसके अंदर सीडी डालते थे ना, वैसे ही फ्लॉपी ऐसे एक फ्लॉपी ड्राइव के अंदर डलेगी, इसके अंदर ऐसे मोटर वगैरह लगी होती है जिस तरीके से रीड करेंगे। लेकिन इनकी एक केबल होती है यहाँ पे, ये कनेक्टर केबल होती है, इसको रिबन वायर बोलते हैं, कुछ इस टाइप की रिबन वायर होती है और ये होती है चौंतीस पिन की, थर्टी फोर पिन की। HSSC की आंसर की में 33 पिन दे रखा था, उसमें शायद आंसर में ऑप्शन में मेरे ख्याल से 34 पिन था नहीं, 33 ही ऑप्शन में दिया गया था, तो आप अप्रोप्रिएट ऑप्शन 33 लगा सकते थे, ठीक है, मतलब नियर टू द ऑप्शन हम लगाएंगे, लेकिन एग्जैक्ट जो है वो 34 पिन की होती है ये फ्लॉपी डिस्क का जो है ये रिबन वायर। तो ये हरियाणा क्लर्क के अंदर आई थिंक 22 तारीख के मॉर्निंग के पेपर में पूछा गया था, 22 सितंबर मॉर्निंग के पेपर में, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है क्योंकि एग्जाम में पूछ लिया गया इसे। How many pins does a single inline memory module है? वो सिंगल इनलाइन मेमोरी मॉड्यूल में कितने पिन होते हैं? तो ये पिन होते हैं 30 या बेहतर पिन हो सकते हैं। और ये क्वेश्चन आप लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट इसे करार दे दीजिएगा क्योंकि वास्तव में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे पेपरों के अंदर इस क्वेश्चन को देखा गया है और मैंने इसे बैंक पेपर में बहुत बार देखा है। अभी मैंने इस क्वेश्चन को उठाया है तो बैंक के पेपर से ही उठाया है, आईबीपीएस एसओ के पेपर में ये क्वेश्चन जो है वो आया हुआ है, 2018 के अंदर जो है ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आपको थोड़ा समझ लेना होगा कि ये क्या चीज़ है एक्चुअल में, पिन्स वाला सिस्टम क्या है ये। तो देखिएगा 30 या बेहतर पिन किसकी होती है, single in line memory module की। और इस सिस्टम को सबसे पहली बार memory used in computer from early 1980s और 1990s के अंदर इसका यूज किया गया था। रैम से ही इसका सीधा सीधा आंसर है, यानी कि हमारी रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये जो आपको पिन्स नजर आती है ना यहाँ पे, ये वाली पिन्स, ये बता रहा है कॉमनली से बेहतर पिन के रूप में यूज किया जाता था, लेकिन शुरुआत के अंदर जो है ये 30 पिन आया करती थी, फिर धीरे धीरे बढ़ा के बेहतर पिन कर दी गई है, ठीक है, ये वाली पिन। लेकिन यहाँ पे एक टर्म और भी आती है आपकी, ये वाली पिन आपको अच्छे से दिख रही होगी, ठीक है, ये ऐसे गिनोगे आप लोग 1 2 3 4 5 6 करके, ऐसे टोटल बेहतर पिन जनरली यूज की जाती थी ये एस सिम सिंगल लाइन वाले के अंदर। लेकिन एक सिस्टम और भी होता है हमारे पास में जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, dual in line memory module. Dual in line memory module जो आपको फोटो में दिख रहा होगा, इसके अंदर ये डबल नॉचेस होती है, उसके अंदर आपको फोटो में दिख रहा होगा ये सिंगल ही नॉच होती है, ठीक है, ये सिंगल नॉच होती है, लेकिन इनके अंदर जनरली डबल नॉच पाई जाती है। ये भी एक रैम का फंडा है। अब इन दोनों में फर्क क्या होता है, देखिएगा सबसे बड़ा फर्क है कि जो आपकी एस I am M जो होती है 32 बिट चैनल को सपोर्ट करती है, जबकि ये 64 बिट को सपोर्ट करती है। और जो आपकी सिंगल लाइन वाली होती है इसको हमें जो है वो 5 वोल्ट पावर सप्लाई चाहिए, लेकिन ड्यूल लाइन वाली को हमें 3.3 वोल्ट पावर सप्लाई चाहिए, मतलब कम पावर के अंदर ही काम करती है ये। अच्छा, ये जो है तकरीबन तकरीबन 4 एमबी से चौंसठ एमबी तक ही डेटा स्टोरेज प्रोवाइड करती थी, लेकिन इनकी स्टोरेज कैपेसिटी 32 एमबी से 1 जीबी, और आज के टाइम में तो ये बढ़ के बहुत हो चुकी है। आजकल रैम तो और बड़ी बड़ी भी आने लग चुकी है, जो कि डीडीआर कंसेप्ट आ गया आजकल के टाइम में, तो डबल डेटा रैम जो है वो इसी पे ही बेस्ड है आपकी। अच्छा, इसके अंदर कॉमनली बेहतर पिन यूज की जाती है, इसके अंदर कॉमनली 168 पिन का यूज किया जाता है, ठीक है। और ये बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी है, ये फिर आज के ज़माने की टेक्नोलॉजी हो गया, नई टेक्नोलॉजी आप लोग कह सकते हो, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर जो क्या होता है कि आपका चार सौ छियासी CPU as per early Pentium processor, पुराने वाले जो आपके चार सौ छियासी सीपीयू पेंटियम प्रोसेसर थे उनके अंदर यूज होते थे, लेकिन जो डी ड्यूल लाइन है वो आज के टाइम के मॉडर्न पेंटियम प्रोसेसर या ड्यूल कोर प्रोसेसर जो थे पी फोर वगैरह, उनके अंदर इसका यूज किया गया था। अच्छा जी, उसके बाद में क्या है, इसकी लेंथ कितनी है, 4.25 इंच या 1 इंच की आती है, जबकि ये जो है ये 1.67 से लेके 5.25 इंच की आती है, और मतलब कि 1 टू 1.75 इंचेस की भी है। मतलब आप ये याद रखिएगा कि ये साढ़े चार, सवा चार से लेके 1 इंच है, और ये आपकी 1.67 से लेके 5.25 इंच की जो है अलग अलग टाइप की इसमें वेराइटीज़ आया करती है। छोटी लैपटॉप के लिए अलग है, computer के लिए अलग होती है ये। और इसके अंदर सिंगल नोच होती है, मैंने अभी बताया था ना, एक खड्डा सा होता है, इसके अंदर डबल नोच होती है आपकी। तो इस इन पॉइंट को जरूर याद रखिएगा, आपके पेपर में कहीं ना कहीं मिलेंगे ये क्वेश्चन। और जो बच्चा स्क्रीनिंग वगैरह की तैयारी कर रहा है उन लोगों के लिए क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है वैसे भी।
The following component of a personal computer maintain the date and time of the system, यानी कि हमारे घर में जो computer होता है ना उसके अंदर समय और तारीख बनाए रखने के लिए कौन सा ज़्यादा जरूरी है, तो वो जरूरी होता है सी मोस रैम, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। अब सी मोस का मतलब क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। आपको ये छोटी सी बैटरी अभी मैंने दिखाया था ना, ये वाली बैटरी होती है, सी मोस बैटरी बोलते हैं इसको, जो कि हमारा टाइम मेंटेन रखती है। ये जनरली डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा लेट होती है, इसकी पावर काफ़ी हद तक अच्छी होती है। ये वाली एक रियल टाइम क्लॉक के लिए चिप होती है, मेमोरी होती है, जिसके अंदर जो है ऑलरेडी टाइम स्टोर रहता है, तो टाइम कभी बदलता नहीं है। और जनरली हमारा computer बहुत पुराना हो जाता है तो भी जो है टाइम लगभग फिक्स रहता है, क्योंकि इसकी बैटरी की पावर काफ़ी हद तक अच्छी होती है। तीन एक वोल्ट की बैटरी रहती है ये, तो ये बात आप याद रखिएगा। बाकी ऑप्शन वी रैम तो कुछ ये नहीं है यहाँ पे, P ROM programmable read only memory होती है, तो ये तो देखिएगा नहीं है, ये तो एक रोम का पार्ट है। मदरबोर्ड भी ऑप्शन नहीं होता, मदरबोर्ड मैंने आपको अभी पढ़ा ही दिया, तो ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। Which of the following is the another name of the hard disk drive? Hard disk का जो है दूसरा नाम क्या होता है, तो हार्ड डिस्क का दूसरा नाम होता है विनचेस्टर ड्राइव। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा, विनचेस्टर ड्राइव। एसएसडी नहीं होता, एसएसडी आजकल के टाइम में जनरली यूज की जाती है, सरफेस ये आपका सॉलिड स्टेट डिवाइस होते हैं सारे के सारे, ठीक है। फ्लॉपी ड्राइव तो मैंने अभी पढ़ा ही दिया, थिन फिल्म ड्राइव नहीं होता है, तो सी ऑप्शन सही है, विनचेस्टर ड्राइव होता है इसका नाम, ठीक है। आईबीएम द्वारा इसे डेवलप किया गया था, स्टार्टिंग में तीस एमबी तक की इसकी स्टोरेज होती थी इस टाइप से, बाद में अभी के ज़माने में हम लोग इसे हार्ड डिस्क यूज़ करते हैं। आईबीएम ने ही जो है नाइनटीन एटीज़ के बैरियर, नाइनटीन एटीज़ के अंदर जो है एक जीबी तक आया करती थी स्टोरेज, लेकिन इसको बढ़ा के बाद में जो है two point five two GB कर दिया, इसी को ही हम लोगों ने हार्ड डिस्क का नाम दिया था। अब जो हार्ड डिस्क ये आपकी थिन फिल्म होता है कुछ इस टाइप की, इसका यूज़ कर करते हैं हम लोग टच वगैरह के लिए, और ये सॉलिड स्टेट डिवाइस है जो आज के टाइम में हम लोग इसका यूज़ किया करते हैं। What is the full form of F R U? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एफ आर यू का फुल फॉर्म क्या होता है? फील्ड रिप्लेसमेंट यूनिट, फील्ड बदली हुई इकाई होती है। बी ऑप्शन सही है। मान लेते हैं आपका computer ख़राब हो गया और आपके पास में टेक्नीशियन के पास में आप जाना नहीं चाहते हैं, लेकिन आपको ये पता है कि computer के अंदर पर्टिकुलर यही पार्ट ख़राब हुआ है, तो आप क्या करेंगे, घर ही लाके उस पार्ट को बदल देंगे ना। इसी चीज़ उसी पार्ट को हम लोग ना फील्ड रिप्लेसेबल यूनिट के नाम से पुकारते हैं हम लोग, ठीक है। जैसे क्विकली रिप्लेस कर दे, मान लेते हैं हमारे computer की रैम ख़राब हुई तो रैम तो हम खुद ही निकाल के बदल सकते हैं, कोई खास बड़ी बात नहीं है। हमारे मोबाइल है या हमारे पास में घड़ी है, जैसे मान लेते हैं घड़ी के अंदर सेल ख़राब हो गया, सेल ख़राब होने का मतलब डिस्चार्ज हो गया, तो क्या करते हैं, कोई मैकेनिक को थोड़ा ना बुलाते हैं घर में कि हमारे घड़ी के अंदर सेल डाल के जा भाई, नहीं, खुद ही बदल लेते हैं हम लोग, ठीक है। हमारे पास में वायरलेस माउस है, खराब हो गया, क्या करेंगे, सेल निकालेंगे और चेंज कर लेंगे। मदरबोर्ड के अंदर कोई मोटा मोटा सीधा सा पार्ट है, मान लो पंखा खराब हो गया, उसका पंखा लाएंगे, पंखा लगा देंगे, बस बात खत्म, ठीक है। तो यही चीज़ें होती है। मेमोरी कार्ड खराब हो गया, मेमोरी कार्ड खुद ही बदल लिया। तो बिना किसी टेक्नीशियन की मदद से जो है, ठीक है, यूजर और technician without having to send entire product system to repair facility, हम लोग घर पे ही उसे रिपेयर कर दें, इसे ही हम लोग जो है एफ आर यू के नाम से पुकारते हैं। ये बहुत सारे सीपीयू के अंदर कंपोनेंट वगैरह होते हैं जिसे हम लोग खुद ही बदल लेते हैं, इन्हें एफ आर यू बोलते हैं हम लोग।
There is the technique which uses disk for a reading and storing output file, which is the name uh, given to such a technique. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो बच्चा स्क्रीनिंग की तैयारी कर रहा है उन लोगों के लिए ऐसे क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट है। देखिएगा, इस क्वेश्चन को मैंने केवीएस के पेपर से उठाया है। एक तकनीक है जो कि आउटपुट फाइलों को पढ़ने और संग्रहित करने के लिए डिस्क का उपयोग करती है। इस तकनीक को कहते क्या है हम लोग? तो इस तकनीक का प्रॉपर नाम होता है आपका स्पूलिंग टेक्निक होती है। ये सी ऑप्शन सही है। क्या मुझे कोई कमेंट में स्पूलिंग का फुल फॉर्म बताएगा क्या? मैं हिंट दे देता हूं, जिस इसके पीछे ऑनलाइन आएगा आपका, ये याद रख लीजिएगा बस, इससे बड़ा हिंट नहीं दे सकता, आधी से ज़्यादा फुल फॉर्म बता दी मैंने आपको। तब तक मैं आपको समझाता हूँ कि स्पूलिंग होती क्या है। देखिएगा, स्पूलिंग का सीधा मतलब क्या है। मान लेते हैं हम लोग computer चला रहे हैं और हमने इनपुट में हमारे computer को ये कहा कि भैया गाना चला दे, गजबन पानी ना चाली चला दे, या ठेके वाली गली में घर मेरे यार का चला दे, या कुछ भी ऐसा गाना चला दे। एक बार में गाना जब चल रहा है तो आप उसी टाइम पे चाहते हो प्रिंटिंग भी करना चाहते हो। computer को आपने कमांड दे दी कंट्रोल पी, एक ये पीडीएफ फाइल है इसको प्रिंट करना है। computer क्या एक बार में एक ही काम करे तो हमें अच्छा लगेगा क्या? बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, कबाड़ लगेगा, डब्बा लगेगा, हम डब्बा ही बोलने स्टार्ट कर देंगे। हम चाहते हैं हमारा गजबन पानी को भी जाए, ठीक है, ठेके वाली गली में घर भी यार हो, थाल लंडूर ने हमारी छोरी छेड़ दी ये भी गाना चलते रहे, ठीक है, और दिल तोड़ के हंसती हो मेरा ये भी गाने चले, कुछ अच्छे पंजाबी गाने भी चल जाए, मतलब पचास गाने चलते रहे, वीडियो भी चलते रहे, प्रिंटर भी काम करता रहे, साथ के साथ पीपीटी भी बनाते रहो आप लोग, एक आधा सॉफ्टवेयर चल रहा है वो भी करते रहो, पचास काम एक साथ चलते रहे हमारे। इसके लिए हमें क्या टेक्निक चाहिए? इसलिए हमें स्पूलिंग टेक्निक की जरूरत पड़ती है। इस टेक्निक में जनरली क्या होता है, कुछ भी आप इनपुट एंटर करते हो वो तुरंत जो एक बार हार्ड डिस्क में स्टोर हो जाता है और फिर जो है आपका काम लेता है। उसका मतलब एक साथ में मल्टी टास्क काम करवाना, यूं कहिएगा आप लोग, स्पूलिंग कहलाता है आपका, ठीक है। तो ये सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। बफरिंग का मतलब टेम्परेरी स्टोरेज होता है, तो ये तो आंसर नहीं है। डीएमए मतलब डायरेक्ट मेमोरी कंट्रोल होता है, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस होता है। ये भी देखिएगा एक अच्छी टेक्निक है। मान लेते हैं कोई इनपुट आउटपुट आपने कुछ भी दी तो आप सीपीयू से बातचीत नहीं करेंगे, आप पहले क्या करेंगे, जहां पे आपका डेटा होता है स्टोर करना होता है आपको पहले वहां करवा के फिर आप सीपीयू के पास जाएंगे, क्योंकि डायरेक्ट सीपीयू से हम लोग कम्युनिकेट इस वजह से नहीं कर पाते, सीपीयू हमारे मुकाबले बहुत तेज होता है। तो डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस होता है, मेमोरी को डायरेक्ट एक्सेस कर लेना बाय यूजर, ठीक है। ये एक कंट्रोलर के लिए इसकी आईसी वगैरह लगाई जाती है, इसको भी हम आगे डिटेल से टॉपिक आएगा तब पढ़ ही लेंगे, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। स्पूलिंग टेक्निक आप देख पा रहे होंगे, एक साथ में मल्टी प्रोसेसिंग हो जाना, एक साथ कई सारे काम लग जाना, सीपीयू मतलब जो है लाइन प्रिंटर के साथ भी, भी काम कर ले, आपके साथ में भी काम कर ले, स्टोरेज के साथ में भी काम कर ले, तो यही आपका स्पूलिंग टेक्निक जो है कहलाती है। डीएमए तो मैंने आपको बता दिया, जो पेरिफेरल डिवाइस के साथ में डायरेक्ट काम करे। What is the name given to the automatic speech recognition on uh, Apple iPhone? iPhone के अंदर जब हम लोग बोल के कहते हैं उसके लिए कौन सी एप्लीकेशन होती है, कोई भी अपने आप बोल के हम लोग कुछ सर्च वगैरह करते हैं, जैसे हमारे गूगल के अंदर तो होता ही है, तो आईफोन जो चलाते हैं उनको सबको पता होगा सिरी नाम की ऐप होती है उसके अंदर, ठीक है, जिसका यूज़ किया जाता है ऐसे बोल के स्पीक ना हो कुछ भी करते हैं तो। और सीईओ कौन है एप्पल के? टिम कुक है। स्थापना इसकी एक अप्रैल नाइनटीन को हुई है। हेडक्वार्टर इसका कैलिफोर्निया अमेरिका के अंदर है। और स्थापना की किसने थी? स्टीव जॉब्स ने की थी। स्टीव जॉब्स के अलावा स्टीव वोजनियाक ने की थी, रोनाल्ड व्याने ने की थी। इन लोगों ने इसकी स्थापना की थी और इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आई होगी। धन्यवाद। कुछ बच्चे कह सकते हैं सर बहुत लंबा हो गया, ये दस बारह क्वेश्चन थे, इतने लंबे हो गए, तो रांद काटनी होती तो आपको क्वेश्चन खुद ही प्रोवाइड करवा देता, खुद ही पढ़ लेते। लेकिन उम्मीद कर रहा हूँ कि मैंने काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे आपके आगे शेयर की है तो आपको चीज़ें समझ में आई होगी। धन्यवाद।